नमस्कार दोस्तों, तो आज जो केक की वीडियो लेकर के मैं आपके सामने हाजिर भी हूँ, वो हापकेजी बटर्सकॉच केक की रेसिपी है, और यहाँ पर मुझे लग रहा था केक तयार हो जाने के बाद की एक तम से उदास उदास सा लग रहा है मेरा केक, तो फिर मैंने क् हम लोग इसी तरह करते हैं, तो आप भी मेरी तरह घर में बैट कर केक बनाएं, और घर की बने हुई चीजों का लाव उठाएं, और घर के बने हुई चीजों का टेस्ट ही कुछ खास होता है दोस्तों, तो चलिए फटा-फट शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को, और ह फिर से मैं इसकी जो लेयर कट करने वाली हूँ, वो थ्री लेयर में ही कट होगी, क्योंकि होमेड इस्पॉंज को काफी पसंद किया जाता है, बेकरी से या फिर शॉप से लाई गई केक, वो बात नहीं होती है, जो घर की बनीवी चीजों में होती है, तो यहाँ विपिंग 500 ग्राम लग जाता है, और अगर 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 आप यह काम कर रहे हैं, तो फिर आपके लिए माइने रखता है कि सब कुछ परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ही हम इसमें इस्तेमाल करें, और यहाँ पर थोड़ी सी मेरी क्रीम दब गई, केक दब गई, क्योंकि जैसे ही दूसर और यहाँ पर कम्प्लीट कवर कर लिया है, तो जब भी किसी फ्लेवर की हम केक बनाते हैं, या तो उसका क्रश आप घर पे तयार कर सकते हैं, उसमें यूज कर सकते हैं, नहीं तो रेडिमेट आप माला कमपनी की ले सकते हैं, चुकि यह बहुत आसानी से हमारे नजदी की बेकरी शॉप ने अवलेबल हो जाता है, मिल जाता है, तो हम लोग इस तरह से अपने काम को कर सकते हैं, और घर की बनी हुई चीज जो होती है, वो बहुत खास होती है, क्योंकि कम्प्लीट हाइजीन मेंटेट करके हम उसे तयार करते हैं, और आज की इस केक के उपर हम को शॉटली, तो इस तरह का हमें डिजाइन मिल जाएगा, तो यहां उपर वाले हिस्से में मैंने टेक्स्चर इफेक्ट दे दिया, मैं हमेशा यही काम करती हूँ, जब भी फिनिशिंग में कोई भी दिक्कत मुझे लगता है, गड़बड़ी हो रहा है, मैं प्रापर फिन किया, नीचे में थोड़ा सा डिफ्रेंट्स कर दिया, तो इस तरह से आज की मेरी हाप केजी केक बन करके तैयार है, जो एकतम से आसान था, केक डिजाइन, आप भी इस तरह का आसान वाला डिजाइन घर पर जरूर ट्राइ करें, और इस तरह की चीज बना कर अपने फैमिल वीडियो में तब तक की बाई